हलो दोस्तो एक्जाम खबर में आप सभी का फिर से स्वागत है दोस्तो अगर आपने बिहार पुलिस का एक्जाम दिया है जो कि 14 मार्च और 21 मार्च को संपन्ध हो चुका है और उसके बारे में जानना चाहते हैं कि उसका रिजल्ट कब तक आएगा तो ये वीडियो आपके लिए है सबते पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर दे ताकि इसी प्रकार के वीडियो आपको मिलती रहें और बेल आइकन को प्रेश जरूर कर दे ताकि वीडियो संबन्धित सारे नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें दोस्तो इससे पहले मैंने जो बिहार पुलिस का कटफ कितना जाएगा इस साल उसके लिए वीडियो बनाया है आप उसे भी देख सकते हैं अब इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इसका रिजल्ट कब तक आने की उमीद है कब तक रिजल्ट आएगा इससे पहले भी मैंने आपको कटफ के बारें बताया था बहुत सारे छात्रों ने प्रशन पूछा मैंने सभी का प्रशन का उत्तर दिया है आप सभी का कटफ कितना जाएगा लगभग जितना मैंने बताया उतना ही कटफ जाएगा तो आप लोग निश्चिंत रहेए उसके अंदर आपका नमबर आ रहा है तो आप फिजिकल की तैयारी जरूर सुरूर कर देजिए तो दोस्तो इसका रिजल्ट जो है आपका पहले के अधार पे पहले भी जो रिजल्ट इसके आँ है तीन महीने बाद इसके रिजल्ट आ जाते हैं दोस्तों और इसका जो संभावित है आंतरिक शूचना जो है उसके अनुसार जो इसका result आपका है वो 5 जुलाई तक जरूर आ जाएगा आपका 5 जुलाई तक इसका result आप देख सकते हैं यानि जुलाई के फर्स्ट वीक में आपको इसका result मिल सकता है वैसे तो जून के अंतिम सप्ता में भी result आने की थोड़ी बहुत संभावना है लेकिन 5 जुलाई तक आपका result जरूर से जरूर आ जाएगा तो दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे like जरूर करें और चैनल को subscribe जरूर कर ले